नमस्कार दोस्तों, मैं Sumit sangwan स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, कुछ समय पहले मैंने एक आपके साथ वीडियो शेयर किया था कि position formula क्या होता है और concentricity formula क्या होता है। काफ़ी डिटेल में हमने डिस्कस किया था, ठीक है। तो आप जाके चेक कर सकते हो, लिंक नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में। आज का टॉपिक भी अपना पोजीशन का ही है, लेकिन थोड़ा डिफरेंट है। डिफरेंट ये है कि हमने पिछली वीडियो में हमने ये बताया था कि पोजीशन को कोऑर्डिनेट के साथ में कैसे कैलकुलेट करते हैं, लेकिन इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि पोजीशन को हम एंगल के साथ में कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक। और इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि एंगल को हम एमएम में कैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आए, आपको कुछ सीखने का मौका मिले तो लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ में वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी कुछ सीखने का मौका मिले। तो चलते हैं अपनी नोटबुक पे। तो दोस्तों, ये है अपना आज का topic, how to convert degree into MM. Degree को हम एमएम में कैसे कन्वर्ट करते हैं और how to calculate position with angle, position को हम एंगल के साथ में कैसे कैलकुलेट करते हैं। दोस्तों, एक बेसिकली सबसे पहले आप एक ड्राइंग समझिए कि ये कोई प्लेन है किसी कंपोनेंट का, उसके सेंटर में ये होल दिया हुआ है और साइड में एक छोटा सा होल दिया हुआ है, ठीक। ये इसके दो कोऑर्डिनेट दिए हुए हैं 24 और एक साइड में आपको एंगल दिया हुआ है, ठीक है। पिछली वीडियो में दोस्तों जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया था वो दोनों साइड में आपको कोऑर्डिनेट दिया हुआ था, एक साइड में कुछ दिया हुआ था और दूसरी साइड में भी कुछ और कोऑर्डिनेट दिया हुआ था। लेकिन इस वीडियो में आपके साथ मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि एक साइड में तो कोऑर्डिनेट दे दिया और दूसरी साइड में एंगल दे दिया, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों ये एक सीएमएम रिपोर्ट मैं आपके साथ शेयर करता हूँ किसी कंपोनेंट की, ठीक है। उसमें नॉमिनल कोऑर्डिनेट दिया हुआ है 24, ठीक, और दूसरी साइड में एंगल दिया हुआ है 32 डिग्री, ठीक है। लेकिन जब इसका एक्चुअल कोऑर्डिनेट आया twenty four twenty four वाला आया 23.855 और 32 डिग्री जो एंगल दिया हुआ है नॉमिनल, ये एक्चुअल आया 32 degree 1 minute and 47 second. और जो एक्चुअल पोजीशन आई सीएमएम की वो है, सीएम ने जो कैलकुलेट करी है वो है 0.291 एम एम, ठीक है। ये सीएम की एक्चुअल चेक करी हुई पोजीशन है, ठीक है। अब इसी पोजीशन को जो सीएम ने कैलकुलेट करी है, इसी कोऑर्डिनेट को मैं आपको बताऊंगा कि फॉर्मूला के साथ में इसको कैसे कैलकुलेट किया जाए मैनुअली, ठीक है। तो position formula हमने पहले ऑलरेडी, ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। क्या होता है, 2 multiply under root x minus x one का square plus y minus y one का स्क्वायर, ठीक है।
ये एक पोजीशन का फॉर्मूला होता है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि जो एंगल दिया हुआ होता है उसको आप एम एम में कन्वर्ट करो, ठीक है। सबसे पहला स्टेप यही है। आपको नॉमिनल जो एंगल दिया हुआ है बत्तीस डिग्री, उसको हमने एम एम में कन्वर्ट किया। जो दोस्तों जो डिग्री दिया हुआ होता है उस डिग्री के साथ में हम कुछ भी नहीं करते हैं। हमने जो चेंजमेंट करना होता है वो हम सिर्फ मिनट और सेकंड के साथ ही चेंजमेंट करते हैं। तो इसमें मिनट जीरो जीरो है, सेकंड भी जीरो जीरो है, तो इसमें कोई चेंज नहीं होगा। तो इसका जो एम एम आएगा वो आएगा direct thirty two point zero zero M M, ठीक है। अब जो ये एंगल दिया हुआ था अपना, इसका एक्चुअल जो एंगल आया था thirty two degree one minute forty seven second, इसको हम एम एम में कन्वर्ट करते हैं। कैसे करते हैं? मैंने आपको बताया था कि डिग्री के साथ हमें कोई भी छेड़खानी नहीं करनी है, हमें सिर्फ मिनट को और सेकंड को ही चेंज करना है। तो दोस्तों मिनट को हम जब चेंज करते हैं तो मिनट को हम सिक्सटी से डिवाइड कर लेते हैं। वो इसलिए क्योंकि sixty minute is equal to one degree, ठीक है, इसलिए हमने मिनट को सिक्सटी से डिवाइड कर लिया। जब एक मिनट को जब हम सिक्सटी से डिवाइड करेंगे, यानी कि एक को सिक्सटी से डिवाइड करेंगे, तो अपने पास रिजल्ट आएगा zero point zero one triple six seven, ठीक है। इसी तरह हम सेकंड को भी हम थर्टी सिक्स हंड्रेड से डिवाइड कर लेते हैं, क्योंकि छत्तीस सौ सेकंड में ही एक डिग्री बनती है, ठीक है, और साठ सेकंड में एक मिनट बनती है, ठीक है। इसलिए ये ध्यान रखना कि मिनट को हमें सिर्फ सिक्सटी से डिवाइड करना है और सेकंड को हमें थर्टी सिक्स हंड्रेड से डिवाइड करना है, ठीक है। तो सैंतालीस मिनट को, सॉरी, सैंतालीस सेकंड को जब हम छत्तीस सौ से डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट आएगा zero point zero one three zero five, ठीक है। अब इन दोनों को हम ऐड कर लेंगे, जो जो मिनट का रिजल्ट आया और जो सेकंड का रिजल्ट आया, इन दोनों को जब हम ऐड करेंगे तो रिजल्ट आएगा zero point zero two nine, ठीक है। अब हम इसको एंगल को एम एम में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। एंगल कितना आया हमारा, thirty two point zero two nine हो गया। वो इसलिए क्योंकि पॉइंट से पहले यहाँ पर जीरो लगा हुआ है तो डिग्री में कोई चेंजमेंट नहीं होगा। अगर यहाँ पर ज़ीरो से पहले अगर ये होता one point zero two nine, तो ये जो वन है पॉइंट से पहले ये जाके डिग्री में ऐड हो जाता, और जो डिग्री हमारा बत्तीस डिग्री था वो हमारा चेंज हो, चेंज होके हो जाता तैंतीस डिग्री। लेकिन यहाँ पर पॉइंट से पहले हमारा कुछ भी नहीं है, ज़ीरो है, तो एज इट इज़ रहेगा, डिग्री में कोई चेंजमेंट नहीं होगा, ठीक है। तो अब समझ में आ गया होगा कि जब हम बत्तीस डिग्री, सॉरी, बत्तीस डिग्री वन मिनट और फोर्टी सेवन को जब हम एम एम में कन्वर्ट करेंगे तो हमारे पास रिजल्ट आएगा बत्तीस point zero two nine M M, ठीक है। अब हमारे पास दोनों क्या हो गए, कोऑर्डिनेट निकल के आ गए, ट्वेंटी फोर और थर्टी टू ये तो नॉमिनल दिया हुआ था, एक्चुअल ट्वेंटी फोर का आया था twenty three point eight five five, ठीक है। और जो बत्तीस डिग्री एंगल दिया था इसको हमने एम एम में कन्वर्ट करके बना लिया thirty two point zero two nine, ठीक है। अब इसके ऊपर आप position formula अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। मैंने अप्लाई करके आपको बता देता हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ अप्लाई किया हुआ है फॉर्मूला। ये आपको फॉर्मूला पता है पोजीशन का, two multiply under root x minus x one square plus y minus y one square, ठीक है। दोस्तों ज़रूरी नहीं है कि आप एक्स नॉमिनल को मानते हो या एक्चुअल को मानते हो, आप एक्स किसी को भी मान सकते हो, नॉमिनल को भी और एक्चुअल को भी। आप एक्स इसको मान लो या एक्स वन इसको मान लो, ऐसे भी हो सकता है, या आप एक्स वन नॉमिनल को मान लो, एक्स एक्चुअल को मान लो, ये भी हो सकता है, ठीक है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता, किसी को भी मान सकते हो, क्योंकि यहाँ पर क्या है, कोई भी रिजल्ट आएगा प्लस या माइनस, वो स्क्वायर लगने से क्या हो जाएगा, रिजल्ट पॉजिटिव हो जाएगा, इसलिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर एक्स नॉमिनल को माना है और एक्चुअल को माना है एक्स वन, ठीक है। तो सबसे पहले मैं रिजल्ट पुट करता हूँ फॉर्मूला में। एक्स की जगह मैंने पुट किया ट्वेंटी फोर, ठीक है, minus x one, x one को मैंने पुट किया twenty three point eight five five, इन दोनों का होल स्क्वायर प्लस एक्स, फिर वाई की डायरेक्शन में मैंने पुट किया थर्टी टू डिग्री यानी thirty two point zero zero M M minus, और वाई वन की जगह मैंने पुट कर दिया thirty two point zero two nine का होल स्क्वायर, ठीक है। जब इसको हमने सोल्व किया twenty four minus twenty three point eight five five को, तो रिजल्ट आया zero point one four five का होल स्क्वायर, ठीक है। यानी कि ट्वेंटी फोर में से हम twenty three point eight five five minus करेंगे तो आएगा zero point one four five. इसी तरह thirty two point zero zero में से thirty two point zero two nine को माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, माइनस का zero point zero two nine इसका होल स्क्वायर, ठीक है, एज it is. अब इसका अब इसका zero point one four five का स्क्वायर करोगे तो रिजल्ट आएगा zero point zero two one zero, ठीक है। और zero point zero two nine का होल स्क्वायर करोगे तो रिजल्ट आएगा zero point zero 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 eight four one, ठीक है। यहाँ पर माइनस हो प्लस हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अगर पीछ ऊपर होल स्क्वायर लगा हुआ है तो रिजल्ट नेगेटिव भी पॉजिटिव हो जाएगा और पॉजिटिव तो ऑलरेडी पॉजिटिव ही रहेगा, ठीक है। अब इन दोनों को ऐड कर दो, zero point zero two one zero plus zero point triple zero eight four one, दोनों को ऐड करोगे तो रिजल्ट हो जाएगा zero point zero two one eight four, ठीक है। ये थोड़ा मिस्टेक हो गया था तो, तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये zero point zero two one eight four है, ठीक है। अब zero point zero two one eight four का आप अंडर रूट कैलकुलेट करोगे तो वो आएगा zero point one four seven, ठीक है। अब आप 0.147 को 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो रिजल्ट आएगा 0.294, ठीक है। ये हमारी एक्चुअल पोजीशन आ गई। अब हम इसको कंपैरिजन करते हैं जो सी एम एम ने कैलकुलेट किया है उसके साथ में। हमारे, हमने जो फॉर्मूला के साथ में कैलकुलेट किया वो उसका रिजल्ट आया 0.294 और जो सी एम एम ने कैलकुलेट किया है उसका रिजल्ट आया है 0.291। ये 2-3 माइक्रोन का डिफरेंस इसलिए रहता है क्योंकि पो-, दोस्तों, क्योंकि जो सी एम एम है वो पॉइंट के साथ सिर्फ 3 डिजिट ही लेती है और यहाँ पर हमने जब position formula को पुट किया तो हमने पॉइंट के बाद सिर्फ 3 4 6 डिजिट जितनी भी आई हमने सबको पिकअप कर लिया, ठीक है। इसलिए ये 2-3 माइक्रोन का डिफरेंस रहता है, ठीक है। तो दोस्तों हमारी पोजीशन जो है काफ़ी एक्यूरेट आई है, काफ़ी सी एम के काफ़ी क्लोज आई है। तो इसलिए आप कोई भी फॉर्मूला हो पोजीशन का, एंगल को आप कन्वर्ट कर लेते हो तो आपको पोजीशन ईजिली कैलकुलेट हो जाती है। अगर आप एंगल कैलकुलेट नहीं कर पाते हो तो पोजीशन भी आपको डिफ़िकल्ट लगती है कैलकुलेट करने में। अब मैं आपको थोड़ा स्टेप बताता हूँ कि एंगल को हम एम एम में कैसे कन्वर्ट करते हैं। ये देखिए, सबसे पहले आपको स्टेप 1 करना है, डिवाइड मिनट बाई 60। आप जो भी मिनट दी हुई होती है उसको आप 60 से डिवाइड कर लीजिए, क्योंकि एक डिग्री जो है वो 60 मिनट के बराबर होता है, ठीक है। उसके बाद divide second by three sixty, sorry thirty six hundred, जो सेकंड दी हुई है उसको 3600 से डिवाइड कर लीजिए, क्योंकि 60 सेकंड बराबर होता है एक मिनट के, ठीक है। एक मिनट हो गया 60 सेकंड बराबर, तो 3600 सेकंड हो गई एक डिग्री के बराबर। इसलिए हम सेकंड्स को 3600 से डिवाइड करते हैं और फिर दो, दोनों का जो रिजल्ट आता है मिनट का और सेकंड का, उन दोनों को हम ऐड कर लेते हैं, ठीक है। मैं आपको एक एग्जांपल और बताता हूँ। जैसे कोई भी एग्जांपल हो, 43 डिग्री और 37 मिनट दिया हुआ है और सेकंड दी हुई है 00, तो इसको आप एम एम में कैसे कन्वर्ट करोगे, तो 43 डिग्री तो ऑलरेडी है, इसके साथ हमने कुछ नहीं करना है। जो मिनट दी हुई है इसको हमें 60 से डिवाइड कर देना है और इनको डिवाइड करने के बाद जो रिजल्ट आता है, पहले देखो क्या रिजल्ट आएगा, मैंने किया नहीं है, उसको आप 43 पॉइंट के साथ में ऐड कर देना, वो आपका एम एम हो जाएगा। आप कमेंट सेक्शन में करके बताना कि forty three point, sorry, forty three degree और 37 मिनट को जब हम एम एम में कन्वर्ट करते हैं तो आपको क्या रिजल्ट मिलता है, आप कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपने पसंद आई हो, कुछ सीखा हो तो दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। और कोई डाउट्स है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कर लिखना।